रगुनात मोहनपुर गाउं में अपनी पत्नी सावित्री और मा के साथ रहता था वो एक बहुत ही महंती किसान था उसके पास एक जमीन थी जिस पर हर साल वो सबजियों की फसल उगाता था आलू, प्यास, टमाटर, बेंगन और कई तरह की सबजियां उगा कर रगुनात अच्छे पैसे कमा लेता था उसी गाउं में साहुकार भगवान दाज भी रहता था वो बहुत ही घवंडी था गरीब लोगों को तो मानो अपने पैर की जूती समझना उसका व्यवहार था रगुनात की जमीन पर जब भी अच्छी फसल उगती तो साहुकार की कुछ भेदी उसे पहले ही खबर दे देते मालिक आपको पता है इस बार रगुनात ने प्यास की कितनी बढ़िया फसल हुगाई है अरे वो तो हमेशा ही बढ़िया सबजी खेत में हुगा कर बहुत पैसे कमा लेता है इसका कुछ तो करना ही पड़ेगा एक रास्ता है मालिक रगुनात की ये फसल और जमीन दोनों आपकी हो जाएंगी वो कैसे मुनीम जी बताइए जरा भूल गए इस जमीन के दस हजार रुपए अभी बाकी रहते हैं रगुनात ने ये दस हजार रुपए अगले दो महीने में चुकाने हैं अब वो ठहरा अनपः गवार ब्याज लगा कर बोल दीजिये अब वो इतने पैसे कहां से चुका पाएगा ये उसे सोचना है इससे पहले कि वो करजे के पैसे चुका दे हधियालो जमीन मालिक साहुकार ने रगुनात के पिता को करजा दिया था सारा करजा रगुनात ने चुका दिया था बस 10,000 रुपए ही देने बाकी थे पर साहुकार की नियत तो जमीन और फसल पर आ चुकी थी वो सीधा रगुनात के घर पहुँचो और ब्याज लगा कर उससे अपने पैसे मागने लगा पर सेट जी मेरी फसल कटने में अभी 15 दिन का समय है और आप 10,000 रुपए के 25,000 रुपए बना रहे हो इतना भ्यास तो बनता ही नहीं है सेट जी मुझे कुछ नहीं पता अगर तुरे पास पैसे नहीं है तो आज से ये जमीन मेरी हुई ऐसा ना करो सेट जी अरे भगवान दास नाम में भगवान जोड़ा है तो भगवान से डर इतना लालज ठीक नहीं इश्वर की लाठी में आवाज नहीं होती पर जब पढ़ती है ना तो अच्छे अच्छे बेइमान ठीक हो जाते है अरे हाँ हाँ देखा जाएगा किसको लाठी पड़ेगी सुन रगुनाथ आज से जमीन पर देख में जाईएओ वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा ए भगवान अब मैं क्या करूँगा मेरी जमीन मेरी फसल सब कुछ हाथ से चला गया अब क्या होगा हिम्मत मत हारो साहुकार ने जमीन ली है हमारा हुनर तो नहीं चीना हम खेती करेंगे अरे तुम कैसी बात है कर रही हो सावित्री तुम्हारे सामने साहुकार हमारी जमीन चीन ले गए और हम देखते रह गए अब उपर से तुम कह रही हो कि हम खेती करेंगे अरे कहां करेंगे हम खेती हमारे पास जगा है ही कहा हम प्लास्टिक डिब्बे में सबजी पालन करेंगे तुम ये क्या कह रही हो सावित्री मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा प्लास्टिक के डिब्बे में सबजियां कैसे उगा सकते है सावित्री बहू सबजियां उगाने के लिए खेत होते हैं, जमीने होती हैं, भला एक छोटे से डिब्बे में सबजी कैसे उगाई जा सकती है मा जी एक बार शादी से पहले मैं अपनी सहेली से मिलने शहर गई थी उसने अपने घर की छट पर एक बाग बना रखा है, जहां पर वो डिब्बों में सबजियां और फल उगाती है और घर की उगे हुई सबजियों का ही इस्तिमाल करती है हमें कोई न कोई रास्ता तो अपना नहीं होगा, क्यों न यहीं करके देख लिया जाए हरे आप तो वैसे भी सबजियां उगाने में माहिर हो मुझे पता है, आप अच्छी खेती कर लोगे बस हमें प्लास्टिक के डिब्बे चाहिए जिनमें हम सबजियों के बीज डाल सके एक काम करते है, सबसे पहले हम टमाटर और बैंगन की खेती करते है अगर वो अच्छी हुई, तो हम और भी सबजियां उगा लेंगे और आपको पता है इसका एक फैदा और होगा हम एक साथ बहुत सारी फसल उगा सकते हैं टमाटर, बैंगन, खीरा, मूली, आलू, प्यास, धनिया, पुदिना और भी कई तरह की सबजियां फिर तो हमारी बिक्री भी और ज़्यादा होगी बहु हाँ माजी, प्लास्टिक के डिब्बों में सबजी उगाने का यही तो फायदा है सुनिये, हम बाजार से कुछ प्लास्टिक के डिब्बे खरीद लाते हैं ठीक है सावित्री, चलो तुम्हारे कहने पर ये भी करके देख लेते हैं सावित्री बहुत सूजबूच के साथ रघुनाद के साथ मिलकर डिब्बों में सबजियां लगाती है कुछी दिनों में सावित्री और रघुनाद की मेहनत रंग ले आती है घर के बाहर खाली जगह में सावित्री ने प्लास्टिक के डिब्बों में टमाटर और बैंगन उगाए थे और दोनों उनकी बहुत देख भाल करते थे धीरे-धीरे टमाटर और बैंगन के पौधे उगने लगे और कुछी समय बाद उन पर बहुत ही ताजी और बढ़िया टमाटर और बैंगन उगाए इतनी अच्छी फसल के बारे में तो रघुनाद ने कभी सोचा ही नहीं था रघुनाद और उसकी माँ बहुत खुश थे सावित्री तुमने तो कमाल कर दिया इन डिब्बो में कितनी बढ़िया टमाटर और बैंगन उगाए है मैंने आपको कहा था ना हमारी मेनत रंग लाएगी अब हम इसी तरह से और भी सबजियां प्लास्टिक के डिब्बो में लगा सकते हैं और सबजी पालन कर सकते हैं अब तो सावित्री और रगुनाद का सबजी पालन का काम खूब चल पड़ा उनकी अच्छी बिक्री होनी शुरू हो गई साहुकार को जब इस बात का पता चला तो वो भी हैरान रह गया रगुनाद बहुत अच्छे पैसे कमाने लगा था पर ये क्या साहुकार के खेट की सारी सबजियों को कीड़ा लग गया और वो खराब हो गई जो जमीन साहुकार में रगुनाद से छीनी थी वो सूख कर बंजर हो गई तब उसे रगुनाद की मा की बात याद आई रगुनाद की माने सची कहा था इश्वर तेरी लठी में आवाज नहीं होती उद्धर रगुनाद और सावित्री पूरी मैंनत से सबजी पालन का काम कर रहे थे उन्होंने अपने जैसे और भी जरुरत मन sicसानों को अपने पास काम दे दिया जिससे वे किसान जिनके पास अपनी जमीन और खेत नहीं थे वो सब रगुनात और सावित्री के साथ मिलकर काम करने लगे अब गाउं में कोई भी घर भूखा नहीं था और कोई भी साहुकार के कर्ज का मोहताज नहीं था भानू की पत्नी उमा के पेट में कोई भी रास की बात नहीं टिकती थी इसी बात को लेकर भानू परिशान रहता था घर तो मैं जा रहा हूँ पर उमा से ये बात कैसे चुपाऊंगा अरे तुम आ गए ये तुम्हारे हाथ में क्या है दिखाओ जरा सोने का हार ये तुम्हे कहां से मिला अरे इसने मेरे हाथ में हार देखे लिया अब तो इसे सच बताना ही पड़ेगा वो भाग्यवान आज जंगल से लकडियां काटते समय जब मैं वापस आ रहा था तो रास्ते में मुझे ये हार साड़क पर मिला अब इसे संभाल का रख लो और ये बात किसी को मत बताना अरे तुम कैसी बाते करते हो मैं कोई बच्ची थोड़ी हूँ जो ये बात में किसी और को बताऊंगी पर उमा कहां मानने वाली थी उसे तो हर बात जब तक उगल न दे तब तक चैन कहा उमा ये बात पडोस की शांता को बता देती है क्या तुम सच कह रही हो तुमारे पती को जंगल के रास्ते में इस साड़क पर सोने का हार पड़ा हुआ मिला तुमें क्या लगता है मैं क्या कभी कोई बात जूट बोलती हूँ ये देखो कितना सुन्दर सोने का हार है हाँ ये हार तो बहुत ही सुन्दर है अच्छा मुझे थोड़ा काम है मैं चलती हूँ शांता का पती हरिया मुख्या जी का खास था यू कहलो गाओं के हर घर की खबर हरिया मुख्या जी को बताता था और मुख्या के सामने उसने अपना रुथबा बना रखा था शांता अपने पती हरिया को उमा की बात बताती है और हरिया सीधे मुख्या के कानों तक वो बात पहुचा देता है मुख्या जी ये तो सरासर अन्याय है भानू को सोने का हार मिला पर वो आपको इसलिए बताने नहीं आया कि कहीं आप उस हार को उससे छीन न ले पर काईदे से गाउं के पास वाले जंगल की सड़क आपके हिस्से में आती है इसलिए वो सोने का हार आपका है तु ठीक कह रहा है हरिया जरा मेरे साथ भानू के घर तो चल हरिया मुख्या के कान अच्छे से भर चुका था मुख्या हरिया के साथ भानू के घर पहुँचता है क्यों रे भानू मैंने सुना कल तुझे जंगल से आते हुए रास्ते में सोने का हार पड़ा मिला था तुने ये बात मुझसे क्यों छुपाई रहे वो मुख्या जी वो मैं कर दिया ना सत्यानाश ये बात जरूर उमा ने शांता को बताई होगी क्या बलबूर कर रहा है हर्या वो सोने का हार ले कर आ अरे अरे ये सोने का हार मेरा है कहां ले जा रहे हो ये आर मुख्या जी का है समझे आज के बाद तुम दोनों ने जरासी भी चाला की दिखाई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा चल हर्या मैंने कहा था ना तुमसे ये बात किसी को मत बताना पर तुम्हारे पेट में कोई बात रुखती कहा है गलती हो गई अब ये गलती दुबारा नहीं करूँगी मेरा सोने का हाल मुग्या चिले गए पर उमा कहा सुधरने वाली थी ऐसे ही एक दिन जब भानू जंगल में दुबारा लकणिया काटने गया अरे लगता है बारिश आने वाली है जल्दी से किसी पेड़ पर चड़ जाता हूँ आज तो मुझे खाली हाथ ही लोटना पड़ेगा अरे ये पेड़ के उपर पोटली कैसी ये तो सोने के सिकों से भरी हुई है कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी चोर ने इस जंगल में पोटली छुपा कर रख दी हो और बाद में इसे ले जा नहीं सका पर अब तो ये पोटली मेरी है मैं स्पोर्टली को अपने साथ ले जाता हूँ अरे नहीं नहीं अगर इस पोर्टली को घर ले गया तो उमा ये खबर पूरे गवं में फैला देगी मेरे पास एक तरकीब है भानु घर जाता है और उमा से कहता है उमा तुम्हें पता है आज मैंने जंगल में एक चमतकार देखा एक पेड गोभी के पराठे उगल रहा था अच्छा मजाग कर ले तो तुम भी तुम्हें यकिन नहीं तो चलो मेरे साथ मैं तुम्हें दिखाता हूँ पर इतनी रात को जाएंगे तो और क्या अभी चलते कहीं सुबा तक पेड से गोभी के पराठे गायब हो गए तो आँँछा मुच तुम बिलकुल सही कहा रहा थे ये पेड तो गोभी के पराठे उगल रहा है ये सच मुच जादू है उमा ये तो कोई चमतकारी पेड है ये देखो, इस पेड़ के उपर सोने के सिक्कों से भरी एक पोटली भी रखिये हाँ, सच्ची, ये तो कोई जादूई पेड़े है उमा अब हम अमीर हो गए, तुम सुन्दर सुन्दर कहने पहनना, अब हमारे पास भी खूब पैसा होगा पर तुम ये बात किसी से मत कहना लेकिन उमा तो फिर अपनी आदत से मजबूर थी, उसने फिर से ये बात शान्ता को बता दी शान्ता ने हरिया से कहा, और हरिया फिर से मुख्या के पास पहुँच गया इस बार मैं इन दोनों को नहीं छोड़ूंगा अरिया जाकर लकर हारे भानू और उसकी पत्नी उमा को मेरी हवेली पर लेकर आओ चलो तुम दोनों को मुख्या जी ने अभी हवेली पर बुलाया लगता है उमा ने फिर से शान्ता को सारी बात बता दिये भानू क्या ये बात सच है कि तुझे जंगल से सोने के सिक्कों की पोटली मिली है कैसी बात है कर रहे हैं मालिक मुझे तो जंगल से कोई सोने के सिक्कों की पोटली नहीं मिली आप से किस ने कहा क्यो तुम्हारी पत्नी ने मेरी पत्नी शांता से कहा था कि कल राट तुम्हें जंगल से एक सोने के सिक्को की पोटली मिली है अब बोलो क्या जवाब है तुम्हारे पास या तुम दोनों को सूली पर चरहवा दूँ वो क्या जीज शायद आप नहीं जानते उमा को नीद में सपने देखने की बहुत बुरी आदत है आप इससे खुद ही पूछ लीजिए कल राट इसने क्या जादू देखा था उमा बताओ कल राट तुमने क्या देखा था हाँ वही तो जिस पेड़ पर गोभी के पराठे लगे थे उसी पर तो सोने के सिक्को की पोटली थी उमा ये तुम क्या बकवास बात हैं बोल रही हो ऐसा ऐसा भला हो सकता है मुख्या जी अब ये कहेगी कि इसने पेड़ के उपर सोने के सिक्के भी देखे थे हाँ वही तो जिस पेड़ पर गोभी के पराठे लगे थे उसी पर तो सोने के सिक्को की पोटली थी भानू उमा को इसी वक्त मेरी आखों के सामने से ले जाओ वरना मैं गुस्से में पागल हो जाओंगा मेरे हाथों से तुम दोनों को कोई नहीं बचा सकता और हरिया तू भी अपनी पत्नी को समझा दे पहले बात को पूरी सुना करे उसके बाद ही बता करे कुछ भी बोल देती है मेरा समय खराब कर दिया भानू और उमा घर आ जाते हैं उमा अभी भी यही सोच रही थी कि कहीं उसने सच में सपना ही तो नहीं देखा था और भानू मन ही मन अपनी समझदारी पर मुस्कुरा रहा था